तुम्हारा भाई है। So a very good evening to everyone. अगर कल आपने मेरी स्टोरीज पढ़ी हो इंस्टा पे और फेसबुक पे तो काफ़ी लंबी स्टोरी मैंने डाली थी और मैंने उसे पढ़ा, मुझे अच्छा लगा इसलिए मैंने डाली। और मैं चर्चा करना चाहता हूँ psychic knots पे या ग्रंथियों पर या जो गांठें हमारे अंदर लगाई गई हैं उन पर, वो कैसे फंक्शन करती हैं और वो कैसे खुलती हैं और जब वो खुलती हैं तो आपको कैसा महसूस होता है, हम इस बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, हमारे <clears throat> अंदर सात चक्र होते हैं और जब कुंडलिनी नीचे से एनर्जी जब फोर्स लगाती है तो वो ऊपर को हेड की तरफ बढ़ती है, ठीक है। अब इसके बीच में कुछ बाधाएँ बनाई गई हैं, <clears throat> ठीक है, जो कुंडलिनी के फोर्स या मूवमेंट को रोकता है और उससे प्राण जो है वो पूरी तरीके से मूवमेंट उसका नहीं हो पाता है, ठीक है। आपने पढ़ा होगा, गीता में लिखा है तीसरे अध्याय में, योगीज अपने प्राण को सर पे लाके स्थिर कर देते हैं, ठीक है, और तब वो लोग समाधिस्थ हो जाते हैं। तो प्राण को सर पे लाने के लिए सारे चैनल्स खुले होने चाहिए। <clears throat> देखिए, इन्होंने क्या किया है कि हमारी बॉडी में तीन गांठें लगा दी हैं। गांठ आप समझते हैं, जैसे मान लीजिए कोई चीज़ ऐसे करके आपने बांध दिया तो एक नॉट टाइप की बंध गई है, ठीक है। अब उसको अनटाई करना एक बहुत बड़ा झमेला है। सबसे बड़ी बात तो ये है, ये कोई साधारण नॉट्स नहीं है, they are very very complicated ones. They are three, Brahma ग्रंथि, विष्णु ग्रंथि एंड शिवा। ब्रह्मा नीचे के लेवल पर है, मूलाधार वाले रीजन में, मूलाधार और स्वाधिष्ठान वाले रीजन पे हैं, और जैसे मतलब जो कि आपको इस अर्थ से जोड़ते हैं काम आदि चीज़ों पे, ठीक है, मटेरियल थिंग्स और इन सब चीज़ों पे। <clears throat> विष्णु जी थोड़ा हृदय पे हैं, विष्णु ग्रंथि, और ये आपका अटैचमेंट और इमोशनल अटैचमेंट जितना है वो इस पे डील करती है बेसिकली। और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो हार्ट पे हों, लेकिन बेसिकली इसका इमोशनल अटैचमेंट है, जितनी भी चीज़ों से आप अटैच रहते हो, ठीक है, ये मेरा मम्मी पापा है, ये मेरी प्रेमिका है, दिस इज़ एंड ऑल। <clears throat> फिर तीसरा जो है वो शिव वाली है, जो ऊपर विशुद्धि और आज अजना पे जिसका मेन कंसंट्रेशन है, वो individual, I am an individual, ये जो ईगो है ये इस पे डील करती है। ये बेसिक डीलिंग है इसकी, ठीक है। ये तीनों गांठें तो ये इस तरीके से बनाई गई है कि ये तीनों गांठें हमेशा बनती रहती हैं एक नॉर्मल आदमी में, ठीक है। इसलिए आपको हमेशा इंडिविजुअल सेंस का भान रहता है। आप सोचते हो कि आप हो इसलिए हो क्योंकि आपके पास एक गांठ है, ठीक है। Why you are there because you have a knot.
Shiv knot you can say, और <clears throat> शिव ग्रंथि है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, अब जब कुंडलिनी चलती है या कोई स्पेसिफिक एनर्जी, एक नॉर्मल आदमी ऐसे ही जीता है, वो नीचे अपना काम के चीज़ों में लगा रहेगा, वो जो ग्रंथि है ब्रह्मा वाली ग्रंथि नॉट नीचे, वो उसी हिसाब से काम वाम करके अपना चीज़ें मटेरियल थिंग्स लेगा, फिर उसके ऊपर वाली ग्रंथि अपना वर्ल्डली अटैचमेंट, मेरा पापा मम्मी फैमिली, ये बीबी बच्चे, ये ऐसे वैसे करके ऊपर चलता रहेगा। फिर तीसरा ऊपर अपना वो, ये मैं हूँ, ये ईगो है, ये मेरा है, ये मेरी बॉडी है, ये मैं हूँ, ऐसे ऐसे करके ये मुझे ये करना है, ये सब बिल्कुल फिक्स्ड है, ठीक है, बिल्कुल फिक्स्ड है। तो यही तीनों चीज़ें <clears throat> करती हैं। लेकिन जब एक हायर फॉर्म ऑफ एनर्जी आपको मिलता है, ठीक है, जैसे मान लीजिए नीचे से किसी ने आपके रॉकेट लगा दी हो तो रॉकेट उड़ जाए, तो इन ग्रंथियों को खोला जाता है, ठीक है। तो ये वास्तव में एक it's a very very difficult process, really it's you know it's insane process, इतनी कठिन है मैं आपको बता नहीं सकता। और जब ये खुलती है तो आपको ऐसा महसूस होगा कि इससे अच्छा तो मर जाओ, मैं लिटरली आपको बता रहा हूँ, <clears throat> ठीक है। <clears throat> मतलब एक अजीब अजीब सी फीलिंग्स, अजीब अजीब से इमोशंस। फॉर एग्जांपल, जैसे मैं आपको <clears throat> इसकी अनाहत वाली ग्रंथि की बात, अनाहत वाली नॉट की बात बताता हूँ, जो हार्ट पे नॉट है, ठीक है, जिसे विष्णु ग्रंथि कहते हैं। ये यहाँ पे होती है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक इसका क्राइटेरिया है, वो यहाँ पे है वो नॉट. ये मैं अच्छी तरह समझ गया हूँ, क्योंकि जो भी कुछ होता है वो यहीं होता है, और यहीं पे ऐसे खुल लगता है कुछ खुल रहा है तो जब बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो ये क्या है ना, ये अटैचमेंट्स को तोड़ती है। मैंने वास्तव में देखा है, गजब की चीज़ है ये। जब कुंडलिनी इसको पियर्स करती है, नेचुरली पियर्सिंग होती है वहाँ पर, तो आपको ऐसा लगेगा जैसे नर्क है एकदम जीवन, मतलब आपके माइंड में बिल्कुल नर्क लगेगा। लेकिन यह है कि वो स्टेज कुछ समय के लिए हाइपर रहेगी, फिर वो नीचे बैठती है। वैसा नहीं है कि वो आप एक स्टेज में ही बैठा दिया जाएगा आपको, नहीं तो आप पागल हो जाओगे। इसलिए what they have done is, वो एक पर्टिकुलर टाइम तक वो स्पेसिफिक स्टेज में आपका माइंड रहेगा और आपको बड़ी तकलीफ़ होती है। <clears throat> Krishna ने गीता में भी कहा है, ये विष जैसा अनुभव होता है इसमें, ठीक है। It is going to you know you will seem that you are drinking poison. इतना इतना जहरीला है ये नॉट्स का खुलना, ठीक है। जब ये खुलती हैं तो ऐसे जहर बाहर निकलता है। एक्चुअली में इसमें जो भी कुछ एक्यूमुलेटेड है ना, कोई भी चीज़ खोलोगे तो वो बाहर निकलती है। तो ये इतनी ज़्यादा तेज़ी से बाहर निकलती है कि तुम कल्पना नहीं कर सकते। इतनी ज़्यादा मात्रा में इमोशंस का फ्लो इतना ज़्यादा होगा। काम है, जैसे सपोज सेक्स, सेक्स की भावना है, इन्फिनाइट थॉट्स, तुम कल्पना ही नहीं कर सकते। मैं इसकी बात कर रहा हूँ बीच वाली की, विष्णु ग्रंथि की, नॉट की।
खुलती है तो आपके साथ thoughts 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 of kama, loads of loads of loads of kama, ठीक है। तो ये इस तरीके से काम करते हैं। और ये क्या करते हैं, इसमें ही मेरे ख्याल से सब काम का वो बंधा होगा। नीचे वाले में अलग टाइप का है, <clears throat> ब्रह्मा ग्रंथि में उतना ज़्यादा दिक्कत मुझे तो नहीं महसूस होती है, क्योंकि मैं शायद थोड़ा सा वैसे ही पहले से चीज़ों से कम अटैच पैदा ही हुआ हूँ, कुछ पैदा ही कुछ डिफरेंट डिफ़िकल्ट टाइप का, मतलब डिफरेंट टाइप का हुआ हूँ। लेकिन हाँ, इस वाले में मुझे भी वास्तव में लगता है, <clears throat> और मुझे लगता है जब ऊपर वाली खुलेगी, अभी तो वो थोड़ा थोड़ा खुल रही होगी, तब तो बहुत ही हाई हाई हो जाती होगी। शायद इसीलिए बुद्धा ने कह दिया कि the darker star is just before the dawn. उसमें ऐसा ही लगता होगा कि अब मरे और तब मरे बस। तभी वो नदी पार नहीं कर पा रहा था बुद्धा, जब वो उसकी नॉट्स खुल गई होगी ना, दिमाग वाली जब खुलती होगी, तो उसे वैसे ही महसूस हो रहा होगा यार इससे बढ़िया तो नदी पार करने भी इतना बड़ा काम हो गया, अगर नाली भी पार नहीं हो पा रही है। ठीक है, तो याद रखिए, <clears throat> अगर आप सोचते हैं कि आप किसी विधि से इसको खोल लेंगे नॉट्स को, तो ये संभव नहीं है, पहली चीज़। ठीक है, ये सब आप प्रयास मत करिए, ये कोई भी नहीं कर सकता है। मैं आपको सही बता रहा हूँ, ये कोई नहीं कर सकता है। It is, ये सिर्फ भगवान स्वयं कर सकते हैं, या कोई बहुत बड़े सिद्ध गुरु हों वो कर सकते हैं। आप आज के ज़माने में आप उम्मीद ही छोड़ दीजिए, पता नहीं क्या क्या इंटरनेट में कुंडलिनी जागरण के गुरु और फलाना गुरु बैठे हुए हैं, हम इसे जागृत कर देंगे, हम इसे कर देंगे, इनकी कुंडलिनी जागृत हो गई। मैं, मैं, मैं विदेशियों को पढ़ता हूँ, मेरी कुंडलिनी जागृत हो गई है, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है। अरे कुंडलिनी जागरण कोई मजाक है? किसी की कुंडलिनी इस पृथ्वी पर भी जागृत ही नहीं है इस समय। अगर होती तो हम सब उसको ऐसे देख रहे होते, अगर somebody is awakened in real, in real sense, you know, और उसकी कुंडलिनी अगर अवेकन हो जाए किसी की, या कोई अवेकन पर्सन है who is awaken, तो बुद्ध हो जाएगा, तो he can he is something else, you know, वो फिर एक अलग ही चीज़ हो जाएगी। तो ये जो सब दिखते रहते हैं, मेरी कुंडलिनी जग गई, मेरा ये हो गया, ये जग वो कुछ नहीं था। Awakening is not so so easy. Awakening किसी की होती भी नहीं है, खाली ऐसे ही बस कोई चक्र में कुछ हल्का सा दिख गया, कुछ वो अपना एक दुकान लगा के बैठ गए, कुछ खुशबू फैलाओ, कुछ ये फैलाओ और ये करो, ऐसा खाना खाओ, इस रंग के कपड़े पहनो, ये वाला चक्र जागृत हो जाएगा, हो गया तुम्हारा जग, you are awakened, है ना। ये ऐसे कुछ नहीं, इससे कुछ नहीं होने वाला, सब बकवास, सब सब दुकानें हैं। This is all business, I am telling you. ना, no one can do it, no one, I am telling you, other than God himself और और a perfect guru, you know, who is बिल्कुल आप सारो, वो भी, वो भी गुरु ऐसा हो जो कि फॉर्मलेस हो, मैं तुम्हें बता देता हूँ, ठीक है ना। कोई फॉर्म का आदमी जो मतलब फॉर्म में हो तो मतलब अपनी बॉडी में हो गुरु, तो वो भी नहीं कर पाएगा, उसे अपनी बॉडी से निकलने की कला आनी चाहिए, तब वो अंदर घुस के उस चीज़ को शायद कर दे एक बार। आपके अंदर आपका गुरु घुस जाए तो एक अलग बात है, ठीक है। सो <clears throat> तो ये नॉट्स हैं, तो मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप इस फील्ड में जा रहे हैं कि मेरी नॉट्स खुल जाएँ या मैं जाग जग जाऊँ, तो सोच समझ के जाइएगा, <clears throat> क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा विष है, बहुत ज़्यादा थकान है, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत लंबी थकान है और यात्रा बहुत लंबी है। इतनी लंबी यात्रा तो मैंने भी नहीं सोची थी। मैं सोचा था हो जाएगा थोड़े से सालों में हो जाएगा, बीस बाईस साल हो गए, अभी भी चल ही रहा है, और पता नहीं कितने साल तक चलेगा। खैर, तो इस तरीके से आप <clears throat> देखिए, और ये नॉट्स हैं और इनके बारे में मैंने आपको बताया है, ठीक है। चलिए, thank you.